नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो चलो देख लेते हैं फटाफट आज के कौन सा कौन सा कंपनी के अपडेट है। फर्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है इंडिया मार्ट, सॉरी इंडिया मार्ट इंटरमेस लिमिटेड। तो इंडिया मार्ट इंटरमेस इंटर, इंटरमेस लिमिटेड जो है वो एक B to B online digital company है जिसका business totally B to B के ऊपर है, मतलब बिजनेस टू बिजनेस के ऊपर है। तो इस कंपनी के ऊपर एक खासियत पॉइंट मैं आपके साथ शेयर करूं, कंपनी का जो मार्केट कैप है वो वो लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं। तो कंपनी का टोटल मार्केट कैप 16,300 करोड़ के आसपास देखने को मिला है। और कंपनी देखिए अभी छोटा होने के बाद भी कंपनी में कितना दाम है वो आपको बता दूं। कंपनी के सबसे पहले मैं पी रेशियो आपके साथ शेयर करूंगा, तो आप देख सकते हैं। तो कंपनी के पी रेशियो के बारे में बात करूं तो 5 साल में कंपनी का पी रेशियो अगर मैं टॉप लेवल तक देखूं तो कंपनी का पी रेशियो चला गया था करीबन, सॉरी एक बार मैं पी रेशियो के चेक करूं, हाँ देखिए टॉप लेवल में देखूं तो 102 में चला गया था और आज कहाँ पे 50 के आसपास है। और मज़ेदार बात यही है कि वही लेवल में कंपनी पी रेशियो आ चुके हैं जो इसका कोविड के लेवल में प्राइस था, मतलब कोविड के लेवल में जिसका प्राइस का एवरेज था। तो टोटल इसका जो एवरेज पी रेशियो देखने को मिला 5 साल में 56 और करंट पी रेशियो है 50। इसका मतलब यहाँ से कंपनी का रीबैक करने का चांसेस है। और ऐसे बात मैं क्यों बता रहा हूँ, मैं चलो आपको एक चार्ट पैटर्न्स के बारे में आपको समझा देता हूँ। ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को कि इंडिया मार्ट इंटरमेस के ऊपर अगर ध्यान से देखेंगे तो एक बिग फॉल देखने को मिला। और बिग फॉल मतलब यहाँ पे देखिए डबल टॉप बना था और उसके बाद ऊपर ब्रेकआउट नहीं कर पाए और उसके बाद एक, एक बिग क्रैश हो, हो गया। और उसके बाद देखिए इस जगह पे बहुत दिनों तक इंतजार कर रहा है। इसका मतलब यहाँ से वो रीबैक करने का वो कोशिश करेंगे। अभी दो तरीके से सिनेरियो यहाँ पे बन सकते हैं। पहले एक सिनेरियो तो बन चुके हैं, जैसे कंपनी के ऊपर शोल्डर कम हेड कम शोल्डर बना और फाइनली ब्रेकआउट हुआ। उसके बाद देखिए धीरे धीरे करके वो ऊपर जाने का कोशिश कर रहा है, तो ऊपर गया, इस लेवल को वो रिटेस्ट किया और उसके बाद देखिए यहाँ पे फिर से क्या बन रहा है, यहाँ पे फिर से कफ विथ हैंडल पैटर्न्स बनने जा रहा है। तो कफ विथ हैंडल पैटर्न्स बनेगा तो फिर से यहाँ पे एक बड़ा टारगेट एंट्री बन सकता है। तो मेरे हिसाब से एक शानदार तरीके से यहाँ पे कफ विथ हैंडल पैटर्न्स बनने जा रहा है। तो cup with handle patterns complete होगा तो फिर से एक बार एंट्री मिलने का चांसेस रहेगा। तो इस एंट्री क्या सही में एंट्री मेरे हिसाब से लेना चाहिए? देखिए उसके लिए कंपनी का परफॉर्मेंस जरूर आपको देखना चाहिए। देखिए हमेशा लोग आपको बहुत सारे जगह पे आपको स्विंग ट्रेडिंग बेसिस में एक चीज़ आपको सीखने को मिलेगा कि टेक्निकल के बेसिस में काम करिए, फाइनेंशियल देखने का कोई ज़रूरत नहीं। और मैं डबल कंफर्मेशन पाना चाहता हूँ तो इसलिए मैं फाइनेंशियल को भी जरूर देखता हूँ, क्योंकि अगर फाइनेंशियल ठीक नहीं है और आपको टेक्निकली बता रहा है कि चलो बाइंग है, जैसे मैं बहुत सारे एग्जाम्पल आपको दिखा सकता हूँ। जैसे रिसेंट में आ, एक वोडाफोन आइडिया के ऊपर भी मैंने अपडेट आपको दिया था कि रेंज स्टेट तो बना था, मगर रेंज स्टेट बनने के बाद बिग फॉल होने के बाद वो टारगेट अचीव किया। मान लेता हूँ वो टारगेट को अचीव किया, एटलीस्ट करीबन सेवन टू एट मंथ आपको बिग फॉल देखने को मिला था। तो अगर कंपनी का फाइनेंशियल देख लेता तो इस तरीके से नेगेटिव सेंटिमेंट्स आपको बन जाते, तो उसका एंट्री आप नहीं लेते। तो कहने का मतलब है कि कंपनी का फाइनेंशियल डिटेल्स देखना बहुत जरूरी है। तो कंपनी के देखिए इस बार भी कंपनी का सेल्स ज़्यादा हुआ, एक्सपेंस को भी कंपनी ज़्यादा देखने को मिले और सब कुछ मिटाने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट 82 करोड़ से 93 2 करोड़ के आसपास देखने को मिला। इसका मतलब 10 करोड़ ज़्यादा प्रॉफिट हुआ। उसके साथ साथ कंपनी के ऊपर एज ए इन्वेस्टर भी देखेंगे तो प्रोमोटर के बाद म्यूचुअल फंड ने जो 4% होल्डिंग रखे थे, इस बार वो होल्डिंग को बढ़ाकर 7% कर दिया और एफआईएस के पास 23% होल्डिंग है और इस बार वो करके हो चुके हैं करीबन 25% के आसपास। तो कंपनीज के ऊपर होल्डिंग्स भी है, प्रोमोटर के पास होल्डिंग्स है, इंस्टीट्यूशन के पास भी अच्छा खासा होल्डिंग्स है। तो जब सारे व्यक्ति होल्डिंग्स कंटिन्यू कर रहे हैं तो क्या उस कंपनी के ऊपर बाकी इन्वेस्टर क्या करेंगे? ऑब्वियसली पब्लिक भी अच्छा खासा माल खरीद कर रखे हैं। तो जब सारे इन्वेस्टर इस कंपनी के ऊपर ट्रस्ट करते हैं तो उस कंपनी के ऊपर मैं तो बुलिश रहूँगा। बाकी फिलहाल के लिए मेरा जब तक यहाँ पे कोई पैटर्न कंप्लीट ना हो, यहाँ पे जो शोल्डर कम हेड पैटर्न बनने जा रहा है, तो इस पैटर्न जब तक कंप्लीट ना हो तो मैं तब तक एंट्री नहीं लेने वाला हूँ। तो बाकी आपके क्या ओपिनियन है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है सुजलॉन। देखिए बहुत दिनों से मुझे कमेंट्स आ रहा है कि सुजलॉन क्या सर फ्यूचर में मल्टीबैगर कंपनी बन सकते हैं। तो मेरे हिसाब से तो ऑलरेडी मल्टीबैगर बन चुके हैं। जो कंपनी एक टाइम कोविड के टाइम में इस कंपनी का प्राइस चला गया था करीबन करीबन एक रुपीज़ के आसपास और आज कंपनी का प्राइस पचास रुपीज़ तक जर्नी किया। तो एक रुपीज़ से पचास रुपीज़ मतलब फिफ्टी टाइम्स रिटर्न दे चुके हैं, फिफ्टी टाइम्स। तो ऑलरेडी तो कंपनी मल्टीबैगर बन चुके हैं। तो पेनी स्टॉक में मल्टीबैगर आपको देखने को मिल ही जाएगा। तो कहने का मतलब है कि अभी जो कंपनी के पचास के ऊपर चल रहा है तो क्या इस पचास से पाँच सौ जा सकते हैं या पचास से पाँच हज़ार जा सकते हैं? देखिए इस बात में क्वेश्चन मार्क है। हाँ, बहुत सारे लोग कहेंगे कि ये यहाँ पे पाँच हज़ार तक जाने का पोटेंशियल है इस कंपनी के ऊपर। देखिए उस बात को मैं आ, मतलब एक्सेप्ट भी नहीं करूँगा और इग्नोर भी नहीं करूँगा। तो क्योंकि हाँ, इस बात में दम भी है और दम ना भी है, दोनों बात मैं बोल सकता हूँ। क्योंकि सुजलॉन पहले एक नेगेटिविटी कंपनी था, मतलब लगातार वो लॉस कर रहे थे, कुछ प्रॉफिट भी प्रॉफिट नहीं था। मगर आज सुजलॉन को देखेंगे तो हर क्वार्टर में कंपनी का सेल्स देखने को मिलेगा। एक्सपेंस कंट्रोल करने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट जो पहले लॉस मेकिंग कंपनी था वो कंपनी आज धीरे धीरे करके प्रॉफिट में कन्वर्ट हो चुके हैं। मान लेता हूँ प्रॉफिट उतना ज़्यादा नहीं है, फिर भी कंपनी प्रॉफिट को मेंटेन किया, यही सबसे बड़ी बात है।
हाँ, बहुत सारे लोगों के कमेंट्स था कि सर बीच में इतना बड़ा प्रॉफिट क्यों हो गया, क्योंकि कंपनी का आदर्श इनकम में कंपनी 2400 करोड़ मिला। तो कंपनी दूसरे जो बिजनेस था उस बिजनेस को बेच दिया था, तो उसके जो पैसा आए थे उसी पैसे को यहाँ पे आदर्श इनकम के हिसाब से देखने को मिला और जिसके चलते कंपनी का नेट प्रॉफिट एक अलग लेवल पे यहाँ पे देखने को मिला है। तो बाकी देखिए कंटिन्यूसली हर क्वार्ट मतलब क्वार्टर्स में कंपनी अच्छा खासा प्रॉफिट ग्रोथ किया और इस बार भी कंपनी पिछले क्वार्टर्स के तुलना से अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ, पिछले सालों की तुलना से भी आ, करीबन दुगुना से भी ज़्यादा प्रॉफिट हुआ और जिसके चलते मैंने क्या किया, इस कंपनी के ऊपर एक ट्रेड लिया। वो ट्रेड किस बेसिस में है ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे क्या बना, कप विद हैंडल पैटर्न्स बना, फाइनली ब्रेकआउट हुआ और यहाँ पे ब्रेकआउट कंफर्मेशन हुआ और जब भी रिटेस्ट किया, इस लेवल को रिटेस्ट किया, तब मैंने क्या किया, एंट्री लिया। तो रिटेस्ट करने के बाद एंट्री लिया और मेरा टारगेट रहेगा इस हायर लेवल तक, जो टारगेट निकल के आ रहा है करीबन 54 रुपीज़ के आसपास। तो 54 रुपीज़ के आसपास अगर टारगेट हुआ तो मुझे 23% के आसपास टारगेट मिलने का चांसेस रहेगा। तो कब टारगेट मिलेगा वो तो मुझे पता नहीं, फिर भी इस कंपनी के ऊपर मैं बुलिश फील के हिसाब से कंटिन्यू करूंगा, क्योंकि म्यूचुअल फंड भी इस कंपनी के ऊपर कंटिन्यूसली खुद के होल्डिंग को बढ़ाते चले जा रहे हैं। और जैसे म्यूचुअल फंड भी होल्डिंग बढ़ाया, साथ ही साथ एफ एस ने भी अच्छा खासा होल्डिंग्स बढ़ाया। एफ एस के पास 6% होल्डिंग था, वो बढ़ के हो चुके 17.5% के आसपास। एक अलग लेवल का होल्डिंग्स यहाँ पे देखने को मिला। बाकी आपकी क्या ओपिनियन है जरूर कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है इन्फोएज। इन्फोएज के बारे में बात करूँ तो कंपनी एक्चुअली नौकरी डॉट कॉम नाम से कंपनी को जाना जाता है। तो नौकरी डॉट कॉम के बारे में चर्चा करूँ तो कंपनी कोई छोटा मोटा तो कंपनी नहीं है, कंपनी एक बड़ा कंपनी है और 69,000 करोड़ के आसपास इसका मार्केट कैप है। देखिए नौकरी डॉट कॉम का बिजनेस जो है, इसको अगर बिजनेस के हिसाब से मैं बात करूँ तो कंपनी का जो मार्केट शेयर है आप देखेंगे तो 78% ऑनलाइन जो जॉब पोर्टल है इसी के पास है। तो ऑनलाइन जॉब पोर्टल बाकी कितने सारे कंपनीज, कितने सारे वेबसाइट आपको मिल जाए जहाँ पे आपको ऑनलाइन जॉब प्रोवाइड किया जा रहा है, तो उनमें से 78% मार्केट शेयर इसी के पास है। मतलब 78, सौ में से, अ, सेवन, मतलब हंड्रेड से में, अ, 78 लोग इस कंपनी के वेबसाइट में ही आते हैं। साथ ही साथ 13, अ, मेट्रोमनी जो ऑनलाइन मेट्रोमनी पोर्टल है उसमें 13% मार्केट शेयर इसके पास है और रियलिस्टिक जो बिजनेस है उसमें 38% मार्केट शेयर इसके पास है। तो सोचिए कितना बड़ा पोटेंशियल है इस कंपनी के ऊपर। हाँ, कंपनी के बहुत सारे वीकनेस पॉइंट भी है, क्योंकि कंपनी खुद के बिजनेस से ज़्यादा दूसरे बिजनेस के ऊपर निवेश किए करके रखे हैं, जो कंपनी के ऊपर एक ऑब्वियसली वीकनेस पॉइंट है। अगर आ, मैं कंपनी के परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ तो आप देखेंगे तो जो कंपनी का जो लास्ट क्वार्टर में R O E, R O C ये जो वीकनेस देखने को मिला, उसके वजह सिर्फ कंपनी के बिजनेस नहीं, कंपनी का आदर्श बिजनेस है। क्योंकि कंपनी खुद के जो कोर बिजनेस है, कंपनी का जो मदर बिजनेस है, उस बिजनेस में कंपनी का प्रॉफिट हो रहा है, मगर अदर्स बिजनेस में कंपनी का लॉस मिल रहा है। चलो मैं आपको आपको दिखा ही देता हूँ। अगर आप क्वार्टरली रिजल्ट में जाएंगे तो आपको दिखेगा कंपनी का जो कोर बिजनेस है, टोटल जो सेल्स है वो अच्छा खासा देखने को मिला। पिछले बार के तुलना से इस बार भी अच्छा खासा सेल्स हुआ। एक्सपेंस कंट्रोल करने के बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 155 करोड़ से 180 करोड़ बना, मतलब ठीक ठाक है। मगर कंपनी का आधा इनकम में देखिए losses losses big big losses होने के कारण कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन में बड़ा झटका देखने को मिला। हाँ, मान लेता हूँ कंपनी के ऊपर इस बार अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिले हैं, जिसके चलते है कंपनी के ऊपर एक अच्छा खासा मोमेंटम जर्नी देखने को मिला। और इसे इसीलिए मैंने एक ट्रेड लिया और यहाँ पे ट्रेड इस तरीके से बना, एक कप बना, उसके बाद एक हैंडल पैटर्न बना और फाइनली क्या हुआ, ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट होने के बाद ब्रेकआउट यहाँ पे कंफर्मेशन भी हुआ, उसके बाद रिटेस्ट किया, उसके बाद देखिए धीरे धीरे करके वो ऊपर जाने का कोशिश कर रहा है। अगर वो ऊपर गए तो यहाँ पे टारगेट जो मेरा निकल कर आ रहा है करीबन 6400 के आसपास, जो टारगेट बनेगा करीबन 32% के आसपास। बाकी आपके क्या ओपिनियन है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है मनोरमा इंडस्ट्रीज लिमिटेड। देखिए मनोरमा इंडस्ट्रीज के बारे में बात करूँ तो कंपनी के ऊपर एक बहुत बड़ा अपडेट है, वो है SPLIT का। कंपनी एक के बदले आपको 5 शेयर देने वाले हैं, क्योंकि इसका फेस वैल्यू जो 10 था वो अभी 2 बनने वाले हैं। तो मेरे हिसाब से बेस्ट तरीके से यहाँ पे आ, कंपनी का SPLIT देखने को मिलेगा। तो बाकी आपके क्या ओपिनियन है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। तो मिलते मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और हाँ, इस वीडियो टोटली एजुकेशन पर्पस में है, कोई भी मेरे तरफ से बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।